22 जन्वरी 2024 मानव के ध्यास में एक ऐसा पल है जो एविस्मर्णिय है ये हमेशा हमेशा याद रहेगा हम सौभग्यशाली है कि इस पल का हम आनंद ले पाएंगे जादा समय नहीं है कल रविवार है और परसो सुबै रगुनात जी वापस पधार रहे हैं तो इस उपलक्ष में स्रीराम चरितमानस से जब हनुमान जी ने भरत को आकर ये संदेश दिया कि रगुवर आएंगे उसके बाद स्रीराम चरितमानस में क्या लिखा है उसी पर उनों में सिर्णवाकर हनुमान जी तुरंथी स्रीराम के पास लोट गए और जाकर उन्होंने सब कुशल कही तब प्रभू हरशित होकर विमान पर चड़ कर चले इधर भरत जी भी हरशित होकर आयद्यापुरी में आए और उन्होंने गुरु जी को सब समाचार सुनाया फ परच जी ने प्रभू की कुशल कहकर सब को समझाया नगरवासियों ने यह समाचार पाया तो इस्त्री पुरुष सभी हरशित होकर दोड़े स्री राम जी के स्वागत के लिए दही दूब गोरोचन फल फूल और मंगल के मूल नवीन तुलसी दल आदी वस्त्वे सोने के थालों में भर भर कर हतनी की सी चालवाली सोभाग्यवती इस्त्रिया उन्हें लेकर गाती हुई चली जो जैसे हैं जहां जिस दशा में है वे वैसे ही वहीं से उसी दशा में उठ दोड़ते हैं देर हो जाने के डर से बाल को और बूढों को कोई साथ नहीं लाते एक दूसरे से पूछते हैं भाई तुमने दयालु स्री रगुनाज जी को देखा है प्रभू को आते जानकर अवद पुरी समपून शोभाओं की खान हो गई तीनों प्रकार की सुन्दर वायू बहने लगी सर्यू अती निर्मल जलवाली हो गई अर्थार्थ सर्यू का जल अत्यंत निर्मल हो गया गुरु वसिष्ट जी, कुटुमबी, छोटे बाई, शत्रुगन तथा ब्रामणों के समू के साथ हर्शित होकर भरत जी अत्यंत प्रेम पूर्ण मन से कृपाधाम शिर्राम जी के सामने अर्थार्थ उनकी अगवानी के लिए चले बहुत से इस्त्रियां अटारियों पर चड़ी आकाश में विमान देख रही है और उसे देखकर हर्शित होकर मीठे स्वर से सुन्दर मंगल गीत गा रही है सिर्गुनाद जी पूर्ण मा के चंद्र मा है तथा अवदपूर समुंद्र है जो उस पूर्ण चंद्र को देखकर हर्शित हो रहा है और शोर करता हुआ बढ़ रहा है इधर उधर दोड़ती हुई इस्त्रियां उसकी तरंगों के समान लगती है जहां विमान पर से सूर्या कुल रूपी कमल के परफुलित करने वाले सूर्या शिर्राम जी मानरों की मनोहर नगर दिखला रहे है वे कहते हैं हे सुग्रीव हे अंगद हे लंकापती विविक्षन सुनो यह पुरी पवित्र है और यह देश सुन्दर है यह जद्पी सबने वैकुंट की बढ़ाय की है यह वेद पुरानों में परसिद्ध है और जगत जानता है परन्तु अवद पुरी के समान मुझे वह भी प्रिय नहीं है यह बात वेद कोई कोई विरले ही जानते है यह सुहावनी पुरी मेरी जनम भूमी है इसके उत्तर दिशा में जीवों को पवित्र करने वाली सर्यू नदी वहती है जिसमें स्नान करने से मनुश्य बिना ही परिश्रम मेरे समीब निवास पा जाते है यहां के निवासी मुझे बहुत ही प्रिय है यह पूरी सुख की राशी और मेरे परमधाम को देने वाली है प्रभू की वाणे सुनकर सब वानर हर्शित हुए और कहने लगे कि जिस अवद की स्वयम श्री राम ने बढ़ाए की वै अवश्य ही धन्य है प्रपा सागर भगवान श्री राम चंदर जी ने सब लोगों को आते देखा तो प्रभू ने विमान को नगर के समीब उतरने की प्रेड़ना की तब वैप्रट्री पर उत्रा विमान से उतर कर प्रभू ने पुश्पक विमान से कहा कि तुम अब कुबेर के पास जाओ के शरीर दूबले हो रहे हैं प्रभू ने वामदे वशिस्ट आदी मुनिश रेष्टों में देखा तो उन्होंने धनुश बान प्रिक्षी पर रख कर छोटे भाई लक्षमन सही दोड़कर गुरू जी के चण कमल पकड़ लिए उनके रोम रोम अत्यंत पुलकित हो रहे ह मुनिराज वशिस्ट जी ने उन्हें गले लगा कर कुशल पूछी आप ही दया में हमारी कुशल है धरम की पुरीधान करने वाले रगुकुल के स्वामी शीर राम जी ने सब ब्रामनों से मिलकर उन्हें मस्तक नवाया फिर भरत जी ने प्रभू के कर्चन कमल पकड़े जि से लगा लिया सावले शरीर पर रोए खड़े हो गए नवीन कमल के समान नेत्रों में जल की बाड़ा गए तो शीराम आयुद्या पहुचने वाले हैं आप सब इस पल का आनंद लीजिए और प्रियास कीजिए कि शीराम के चरित्र को हम जाने उनके मरियादाओं को हम अपन जीवन में उतारें तभी मानों का कल्यान होगा ये पूरे विश्व के कल्यान की घड़ी है आओ मिलकर उसा मनाए जै शीराम जै शीराम जै जै शीराम